This video is going to be highly beneficial for those जो क्लास टेंथ में है, नाइन्थ में है या फिर एट्थ में और अपनी JEE प्रिपरेशन को स्टार्ट करना चाहते हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट्स के साथ इन जनरल ऐसा होता है कि जब वो अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर रहे होते हैं तो उन्हें पता नहीं होता है कि चीज़ों को सही तरह से कंडक्ट करने का मेथड क्या है, कि भाई REVISION कैसे करना है, थ्योरी कैसे करनी है, क्या क्या चीज़ें मुझे ऑलरेडी पता होनी चाहिए। तो ज़्यादातर JEE एस्पिरेंट्स के साथ ऐसा होता है कि वो स्टार्ट ढंग से नहीं कर पाते, वो चीज़ों को गलत तरह से कर रहे होते हैं। एक दो तीन महीने बाद उन्हें रियलाइज़ होता है, कुछ को छः महीने में भी रियलाइज़ नहीं होता, कुछ को बारह महीने बाद रियलाइज़ होता है, कुछ को उनका JEE mains और एडवांस निकल जाता है, तब तक रियलाइज़ नहीं हो पाता कि भाई ये चीज़ वो गलत कर रहे थे। तो basically I want to ensure कि इस वीडियो को जो भी सीरियस और डेडिकेटेड JEE एस्पिरेंट देख रहा है वो काफ़ी सारी चीज़ें अपनी JEE प्रिपरेशन को स्टार्ट करने से पहले ही जान ले। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई एक दो महीने हो गए तुम गलती को कमिट करते जा रहे हो और तुम्हें एक दो महीने बाद रियलाइज़ हो रहा है अरे यार ये तो मैं गलत तरह से कर रहा हूँ, और स्टार्टिंग में ही तुमने अपनी प्रिपरेशन की रिदम बिगाड़ दी और आगे बिगड़ती चली जा रही है ना। तो जो हमारा स्टार्टिंग का टाइम होता है वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल होता है ना। जो स्टार्टिंग में एक सही रिदम पकड़ लेता है उसके पास एक बहुत ही बढ़िया कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आ जाता है, और जिसकी स्टार्टिंग में रिदम ख़राब हो जाती है, लेट से पहले दो तीन महीने तुमने बिल्कुल ख़राब कर दिए, बैकलॉग्स क्रिएट कर दिए, तो इन जनरल स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है कि वो अपने गोल को गिरा लेते हैं, है ना। जैसे तीन महीने हो गए और प्रिपरेशन ख़राब चल रही है और रैंक भी बढ़िया नहीं आ रहे हैं, कोशिश कर रही है पर बढ़िया नहीं आ रही है रैंक, पता नहीं चल रहा है गड़बड़ क्या है। तो सामने वाला सोचेगा कि यार ए I R top hundred में तो नहीं हो पाएगा, अब मैं इस टॉप हंड्रेड को टॉप फाइव हंड्रेड कर देता हूँ, है ना। और फिर उसके भी दो तीन चार महीने बाद टॉप फाइव हंड्रेड थाउजेंड हो जाता है, फिर ये टॉप थाउजेंड टॉप फाइव थाउजेंड हो जाता है, फिर ये टॉप फाइव थाउजेंड दस हज़ार हो जाता है कि भाई बस क्वालिफाई हो जाए ट्वेल्थ आते आते। फिर धीरे धीरे करके इंसान एन आई टी तक गिरता है, एन आई टी से फिर वो बाकी सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस को देखता है। तो ये अपने साथ नहीं होना चाहिए, हमें बेसिकली हमारा गोल नहीं गिराना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे होंगे, उनका गोल होगा कि मुझे ए I R top hundred में लानी है, टॉप थाउजेंड से नीचे का तो मुझे नहीं लगता किसी का भी गोल होगा, और काफ़ी लोगों का गोल होगा कि भाई मुझे ए I R one भी लानी है। And I am not saying that it's not possible, अगर तुम सेंसिबली एक्ट करोगे तो बहुत बढ़िया किया भी जा सकता है, पर तुम्हारे सेंसिबली एक्ट करने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। देखो जैसे कि इस वीडियो का एग्जांपल ले लो, ये वीडियो इस समय आई थिंक कि छः से सात हज़ार लोग तो इस वीडियो को मिनिमम देख ही लेंगे। व्हाट आई थिंक कि छः से सात हज़ार लोगों में से सिर्फ पच्चीस से तीस, पच्चीस से तीस is twenty five to thirty students होंगे जो प्रॉपरली फॉलो करेंगे चीज़ों का, ना। दैट्स व्हाट आई थिंक. पच्चीस से तीस स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो प्रॉपरली जो मैं यहाँ पर चीज़ें बताने वाला हूँ उनको पेन पेपर लेके लिखेंगे भाई, और एक एक करके टिक मार्क लगा देंगे, हाँ ये चीज़ मैंने पूरी तरह से इंश्योर कर ली है, अब अगले स्टेप पे बढ़ता हूँ, फिर अगले स्टेप पे बढ़ता हूँ, फिर अगले स्टेप पे बढ़ता हूँ। मतलब, मतलब सिर्फ ऐसे पच्चीस से तीस लोग होंगे जो प्रॉपरली जो मैं वीडियो में बताने वाला हूँ उसे इंश्योर करेंगे, और ये मेरी सभी वीडियोज़ के लिए ट्रू है बाकी सारी। तो द थिंग इज़ कि क्या तुम उन पच्चीस से तीस लोगों में हो या फिर तुम बाकी पार्ट में हो जो इस वीडियो को सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए देखेंगे और थोड़ा बहुत कुछ सीख लेंगे, थोड़ा बहुत कुछ याद रख लेंगे, थोड़ा बहुत अप्लाई भी करके देख लेंगे, पर पूरी तरह से जो सिखाया जा रहा है उसे इंश्योर नहीं करेंगे, और एट द एंड उनकी प्रिपरेशन ऑफ ट्रैक जाएगी, अपना गोल कम करेंगे और टूटी फूटी प्रिपरेशन को मैनेज करने की कोशिश करते रहेंगे, है ना। तो तुम्हें कैसी सिचुएशन चाहिए तुम्हें डिसाइड करना है ना, क्या तुम इन पच्चीस से तीस लोगों में हो जो इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत कॉपी पेन लेके बैठेंगे और सारी चीज़ों को एक एक करके इंश्योर करना शुरू करेंगे, या फिर तुम सिंपली यूट्यूब पे बिंज वॉचिंग कर रहे हो for entertainment purpose. It is totally up to you. All right, तो मुझे इस वीडियो को शुरू करने से पहले जो बातें बोलनी थी मैंने बोल दी हैं। अब हम डिटेल्स पे आते हैं ना कि क्या स्टेप्स हैं वही जो हमें फॉलो करने हैं अपनी JEE प्रिपरेशन को शुरू करने से पहले, क्या क्या चीज़ें हमें इंश्योर रखनी है जिससे हम स्टार्टिंग की प्रिपरेशन को इतना बेहतर बना पाएँ कि हमारे पास एक बहुत ही बढ़िया कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आ जाए। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को इस फ्लो चार्ट में क्लासीफाई कर रखा है so that it becomes easier for you to understand. और इस फ्लो चार्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे अगर कोई चीज़ तुम भूल जाओ तो तुम्हें बार बार यूट्यूब वीडियो पे ना आना पड़े, तुम सीधे इस लिंक पे क्लिक करके यहाँ पर चीज़ों को रीड कर सकते हो और रिमाइंड कर सकते हो। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है कि मैं सारी चीज़ों को बिल्कुल डिटेल में लिख पाऊँ और तुम्हारे लिए इसको एक्सेस करना बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट बना पाऊँ जितनी मेरी लिमिट्स में है। ऑल राइट, तो यहाँ पर मैंने चीज़ों को तीन स्टेप्स में क्लासीफाई कर रखा है, step one, step two and step three. तो ऑब्वियसली सबसे पहले हम स्टेप वन की बात करेंगे, how to start your JEE preparation का स्टेप वन। स्टेप वन के भी यहाँ पर हमारे पास तीन पार्ट्स हैं। So let's get to the first part. पहले सबसे यार पहली चीज़ें हमें ये देखना होता है कि JEE mains और JEE advanced का जो हमारा एग्ज़ाम होता है उसका बेसिक पैटर्न क्या होता है। तो बेसिकली ये फ्लो चार्ट इस तरह से बना हुआ है कि यहाँ पर जो ये वन लिख रहा है, अगर तुम इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसका कॉमेंट खुल जाएगा और इस पॉइंट को इंश्योर कैसे करना है उससे रिलेटेड जो डिटेल्स हैं वो तुम्हें इस कमेंट में मिल जाएंगी। तो जैसे यहाँ पर स्टेप वन का पहला पॉइंट हमारा लिखा हुआ है become aware of basic exam pattern of JEE mains and advance, और ये पैटर्न तुम्हें इस लिंक पे मिल जाएगा। तो ये हमारी एक वेबसाइट है करियर थ्री सिक्सटी करके, जो इन्फॉर्मेशन को काफ़ी ज़्यादा सेग्रीगेटेड वे में बताती है। तो आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं कि JEE mains और एडवांस का जो आपका एग्जाम होता है उसका बेसिक पैटर्न क्या होता है। बेसिक पैटर्न से मेरा मतलब है कि कितने क्वेश्चन आते हैं, मल्टी करेक्ट आते हैं, सिंगल करेक्ट आते हैं, मार्किंग किस तरह की होती है। जैसे हमारे JEE mains के दो पेपर होते हैं, लाइक अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब हमारी दो हज़ार बाईस चल रही है, तो इस साल हमारे JEE mains के दो पेपर ही हुए हैं, कई बार चार भी हो जाते हैं। तो दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार पच्चीस के बारे में I am not sure, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी आपको पहले मिल जाएगी। पर जो अभी तक का पैटर्न है, जो हमारा दो हज़ार बाईस का पैटर्न है या दो हज़ार इक्कीस का पैटर्न था, उसके बारे में हमें अवेयर रहना बहुत ज़रूरी है। पैटर्न पता होता है तो हम उसी डोमेन में काम करते हैं ना, उसके ज़्यादा बाहर नहीं निकलते। ओके, तो कुछ इन्फॉर्मेशन मैं अपनी तरफ से यहाँ पर दे देता हूँ और इसके बाद आप जाके इस ब्लॉग को भी पढ़ सकते हो। JEE mains का जो हमारा एग्जाम होता है वो तीन सौ नंबर का आता है। दो हज़ार उन्नीस से पहले ये थ्री सिक्सटी मार्क्स का आता था, पर अभी तीन सौ नंबर का हो चुका है। और इसमें आपके पर सब्जेक्ट जो है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं, जिसमें से बीस सवाल जो होते हैं वो आपके सिंगल करेक्ट होते हैं। सिंगल करेक्ट बेसिकली एक क्वेश्चन दिया जा रहा है, इसके आपके चार ऑप्शन हैं और एक ऑप्शन जो है आपका आंसर है, है ना। तो बीस सवाल जो है आपके पर सब्जेक्ट सिंगल करेक्ट होते हैं और पांच सवाल आपके इंटीजर टाइप होते हैं। इंटीजर टाइप मतलब जिनका answer one two three four five six eighty five eighty seven इस तरह का आपको डायरेक्ट इंटीजर की वैल्यू लिख के आनी है, आपको कोई ऑप्शन नहीं दे रखे हैं। और अगर आप एक सवाल सही करते हैं तो आपको प्लस फोर मिलते हैं, अगर आप एक सवाल गलत करते हैं तो आपको माइनस वन मिलते हैं। ऑल्सो ये वीडियो मैं इस समय ट्वेंटी ट्वेंटी टू में शूट कर रहा हूँ, तो इस साल हमारे दो JEE mains होने वाले हैं, कई बार हमारे चार JEE mains भी हो जाते हैं। दो हज़ार उन्नीस से पहले हमारा सिर्फ एक JEE mains हुआ करता था। अब काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि भाई दो JEE mains हैं, ये क्या बात होगी, फिर रैंक किसके बेसिस पे आएगी। तो होता अपना ये सीन है कि जिस JEE mains में आपका रिजल्ट बेटर आया होता है उस रिजल्ट को कंसीडर किया जाता है और अकॉर्डिंगली रैंक कैलकुलेट की जाती है।
तो अगर लेट्स से तुम्हारे JEE mains वन में फिफ्टी परसेंटाइल आती है और तुम्हारे JEE mains टू में नाइन्टी एट परसेंटाइल आ जाती है, तो तुम्हारा ओवरऑल जो रैंक होगी वो नाइन्टी एट परसेंटाइल के बेसिस पे जज की जाएगी। बेसिकली फिफ्टी परसेंटाइल वाला जो रिजल्ट है उसको पूरी तरह से डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। और पिछले कुछ सालों से JEE mains का पैटर्न रेगुलरली चेंज होता जा रहा है, कभी चार JEE mains हो जाते हैं, कभी दो JEE mains हो जाते हैं due to pandemic and other problems. तो हो सकता है कि दो हज़ार तेईस या दो हज़ार चौबीस या दो हज़ार पच्चीस वाले JEE एस्पिरेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनके टाइम पे JEE mains का पैटर्न थोड़ा अलग हो। अब हम बात कर लेते हैं JEE advanced की। तो भाई JEE advanced का हमारा एक ही पेपर होता है, पर इस एक पेपर के हमारे दो पार्ट्स होते हैं, that is paper one paper two. आपका पेपर वन और पेपर टू का स्कोर मिलाया जाता है और उसके बेसिस पे टोटल स्कोर कैलकुलेट होता है, जिसके बेसिस पे आपकी फर्दर रैंक कैलकुलेट होती है। और इसमें आपके अलग अलग तरह के सवाल आते हैं डिपेंडिंग ऑन पेपर कैसा है, कौन सा कॉलेज बना रहा है। JEE advanced का पेपर हमारे आई आई टी बनाते हैं, IIT Bombay, IIT Madras, IIT Delhi, अलग अलग आई अलग अलग सालों पे JEE advanced का पेपर बनाते हैं। JEE advanced में अलग अलग टाइप के आपके सवाल आते हैं, मल्टी करेक्ट आते हैं। मल्टी करेक्ट बेसिकली आपको एक सवाल के चार ऑप्शन दे रखे हैं और इन चारों में से एक आंसर हो सकता है ऑप्शन, या फिर दो ऑप्शन भी आंसर हो सकते हैं, फिर तीन ऑप्शन भी आंसर हो सकते हैं। और अगर आप कोई भी सवाल गलत करके आते हैं तो आपको माइनस टू मिलते हैं। तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग थोड़ी ज़्यादा हैवी होती है। अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पर पार्शियल मार्किंग भी होती है। पार्शियल मार्किंग में हो सकता है इनिशियली कुछ स्टूडेंट थोड़ा कंफ्यूज रहे, थोड़ी देर में एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। लेट्स से एक सवाल का आंसर आपका ए बी सी डी है और आपने मार्क किया सिर्फ ए, तो आपको चार नंबर नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ एक नंबर मिलेगा। अनदर केस कंसिडर करते हैं, लेट्स से एक सवाल का आंसर आपका ए बी सी है और आपने मार्क किया सिर्फ ए, तो आपको एक नंबर मिलेगा। अगर आपने मार्क किया ए बी तो आपको दो नंबर मिलेंगे। अगर आपने मार्क कर दिया सी डी तो आपको माइनस दो नंबर मिलेंगे। तो इसको हम कहते हैं पार्शियल मार्किंग। इसको और अच्छे से समझना है तो आप किसी भी ब्लॉग पर जाकर सर्च कर सकते हो, it's a very easy thing. JEE advance में आपके कॉम्प्रिहेंशन टाइप क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, इंटीजर टाइप भी आ जाते हैं और डेसिमल टाइप भी आ जाते हैं। डेसिमल टाइप से मेरा मतलब ये है कि एक सवाल का आंसर आपका ऐसा आ रहा है टेन पॉइंट थ्री एट या फिर फिफ्टी फाइव पॉइंट सेवन एट, और आपको दो डेसिमल डिजिट तक आंसर लिखना होता है। अगर लेट्स से आंसर आया फिफ्टी फाइव पॉइंट टू थ्री और आप सिर्फ लिख के आ गए फिफ्टी फाइव पॉइंट टू, तो आंसर आपका गलत हो जाएगा। इसीलिए दो डेसिमल डिजिट तक प्रिसाइज रहना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो अगर तुम JEE advanced की तैयारी कर रहे हो तो it's very important for you to work on your calculation speed as well. Apart from that आप JEE mains advance के सैंपल पेपर डाउनलोड करके देख सकते हैं भाई सवाल देखने में कैसे होते हैं, क्योंकि आप अभी इन सब चीज़ों से नए हैं तो आप इस बात का अंदाजा नहीं लगा पाओगे कि सवालों के डिफिकल्टी लेवल में क्या डिफरेंस है। पर मैं बताता हूँ अपनी तरफ से डिफिकल्टी लेवल में जमीन आसमान का अंतर होता है। Now let's come to step one point two, है ना, स्टेप वन का दूसरा वाला part. Become aware of the selection ratio of how many students qualify JEE mains and advanced, rank required for your desired IITs, NITs, triple ITs, IIScs. अब काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो गए इसको देख के, भाई आईआईटी और एनआईटी तो सुना है भाई, JEE advanced देते हैं तो आईआईटी मिलता है और JEE mains देते हैं तो एनआईटी मिलता है, ये ट्रिपल आईटी क्या है और ये आईआईएससी कहाँ से आ गया बीच में? और इसके साथ मुझे बिट्स भी लिखना चाहिए। तो ये बेसिकली हमारे जनरली एलीट कॉलेजेस होते हैं, इनको तुम टीयर वन कॉलेजेस भी बोल सकते हो। जनरली हमारे इंडिया में आईआईटी की थोड़ी ज़्यादा हाइप बनी हुई है, तो स्टूडेंट्स ट्रिपल आईटी के बारे में जनरली नहीं जानते ना, बहुत सारे जानते भी होंगे जो इस वीडियो को देख रहे होंगे और बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो नहीं जानते होंगे। तो जो नहीं जानते हैं उनके बारे में उनको मैं ये बता रहा हूँ कि ट्रिपल आईटीज़ भी हमारे अच्छे कॉलेजेस होते हैं। अब यहाँ पर मैं कंपैरिजन नहीं बता रहा हूँ कि कौन सा अच्छा है भाई, आईआईटी अच्छा है या फिर ट्रिपल आईटी अच्छा है, क्योंकि ये वीडियो कोई कंपैरिजन वीडियो नहीं है। मैं तुम्हें सिंपली अवेयर कर रहा हूँ कि भाई इन चीज़ों के बारे में भी पता करके रखो पहले से कि ट्रिपल आईटीज़ भी होते हैं। I I S C is basically for research. I I S C में जाने का भी अपना एडमिशन क्राइटेरिया होता है, ये तुम गूगल से भी ट्राई कर सकते हैं, फिर इसी में मैं अपने फ्लो चार्ट में लिंक डाल दूंगा आई आई एस सी में जाने का एडमिशन क्राइटेरिया क्या होता है। जितना मुझे पता है, मुझे दो साल पहले तक का पता था या बोलूँ पता है, दैट वाज के वी पी वाई के थ्रू आपका इसमें एडमिशन हो सकता है, या फिर JEE mains एडवांस में आपकी कोई इसकी सर्टेन रैंक चाहिए होती है, सर्टेन रैंक के अंदर आपकी रैंक आनी चाहिए to get into I S C, और वो बहुत ज़्यादा होती है, आई मीन बहुत कम होती है। Same goes with triple I Ts, इसमें आपकी JEE mains और JEE advanced में एक सर्टेन रैंक आनी चाहिए, सर्टेन रैंक से कम आनी चाहिए। Depending on that triple I Ts अपनी अलग अलग ब्रांच ऑफर करते हैं।
और बिट्स की अगर हम बात करें तो इसका तो पेपर ही अलग होता है, बिटसैट नाम का पेपर होता है, वो आपको देना होता है। ऑल्सो ऐसा नहीं है कि आई आई टीज़ जो है वो हमारे सारे ट्रिपल आई टी से बढ़िया हैं या फिर एन आई टीज़ जो है वो सारे ट्रिपल आई टी से बढ़िया हैं। इस स्टेटमेंट को आप बिल्कुल सॉलिड तरह से नहीं बोल सकते ना, डिपेंडिंग ऑन एक स्टूडेंट की क्या रिक्वायरमेंट होती है वो ये चूज़ करेगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनके लिए ट्रिपल आई टी ज़्यादा बेटर होगा किसी आई आई टी से। तो डिपेंडिंग ऑन आप किस टाइप के स्टूडेंट हो आप चूज़ कर सकते हो। मैंने आपको अवेयर करा दिया कि हाँ भी ट्रिपल आई टीज़ भी होते हैं, बिट्स भी होता है, एन आई टीज़ भी होते हैं, आई एस सी भी होता है, सिर्फ आई आई टी नहीं होते। ऑल राइट, तो इसके बारे में अगर आपको जानना है तो आप सिंपली इस पर क्लिक कर सकते हो। ये वन लिखा हुआ है पर्पल कलर में आपका, और एक कमेंट खुल जाएगा। यहाँ पर मैंने बेसिक बातें लिखी हुई हैं, बिल्कुल ग्यारह लाख बच्चे देते हैं, उसमें से ढाई लाख jee mains के लिए क्वालिफाई होते हैं। और ये जो ढाई लाख jee mains के लिए क्वालिफाई होते हैं इसमें से अराउंड सिक्सटी थाउजेंड जो होते हैं उनको एन आई टीज़ में सीट मिलती है। और इन ढाई लाख में से बाईस हज़ार लोग jee advanced के लिए क्वालिफाई होते हैं और इनमें से अराउंड ग्यारह हज़ार बच्चों को आई आई टीज़ में सीट मिलती है। ध्यान रखना, jee advanced क्वालिफाई अराउंड बाईस हज़ार लोग करते हैं, पर सीट आई आई टी में सिर्फ ग्यारह हज़ार को मिलती है। तो भाई फिर क्वालिफाई करने का सेंस क्या बना? क्वालिफाई करने का ये होता है कि और भी अलग अलग कॉलेजेस होते हैं हमारे जो jee advanced की रैंक के बेसिस पे एडमिशन देते हैं। जैसे I am not exactly sure but IISER जो होता है वो आपका अराउंड चौदह पंद्रह हज़ार रैंक अगर आपकी jee advanced में आती है तो आपको एडमिशन देता है। अब ये आईसर क्या है ये भी आप गूगल करके देख सकते हो। It is Indian Institute of Science Education and Research. तो यहाँ पर अगर हम jee advanced क्वालिफाई करते हैं तो इसके कुछ और भी पर्क्स होते हैं। तो ये अपन ने बेसिक बातें जानती हैं। और बाकी ट्रिपल आई टीज़ की हमारी भाई रैंक वर्सेस ब्रांच क्या होती है, कितनी रैंक पर कौन सी ब्रांच कौन सा ट्रिपल आई टी खोलता है, ये आप पता कर सकते हो। ट्रिपल आई टीज़ भी हमारे बहुत सारे होते हैं जिसमें टॉप पर आपका ट्रिपल आई टी हैदराबाद होता है, उसके बाद आपके बहुत सारे ट्रिपल आई टी होते हैं, बैंगलोर होता है आपका ट्रिपल आई टी दिल्ली है, आपका ट्रिपल आई टी इलाहाबाद है, on and on and on. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप करियर थ्री सिक्सटी पर जाके देख सकते हो। ऑल राइट, अब हम आते हैं अपने स्टेप वन पॉइंट थ्री पर, जो कि लिखा हुआ है भाई watch these videos in order to get a general idea of mistakes committed by many JEE aspirants. तो इन दोनों वीडियोस में मैंने दो JEE एस्पिरेंट की, आई वुड से दो JEE एस्पिरेंट्स की JEE प्रिपरेशन के बारे में बात किया है। एक JEE एस्पिरेंट हमारा ऐसा है जो डेली बेसिस पे सिर्फ दो घंटे की या फिर उससे भी कम सेल्फ स्टडी करता था और उसने आईआईटी दिल्ली में भी वो इंजीनियरिंग कर रहा है, उसकी रैंक अराउंड नाइनटीन हंड्रेड के आसपास आई थी। और एक हमारा JEE एस्पिरेंट था जो बारह घंटे पढ़ता था और फिर भी उसका JEE क्लियर नहीं हो पाया, jee mains उसका जस्ट क्लियर हुआ था। तो इन दोनों वीडियोस में मैंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स जो हैं कंसिडर किए हैं जो कि एक JEE एस्पिरेंट को उसकी प्रिपरेशन शुरू करने से पहले पता होनी चाहिए। Another video is three reasons why a JEE aspirant fails. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, इनफैक्ट तीनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीनों को अभी देखो properly. Like I would say कि इस वीडियो को अभी देख रहे हो, इस वीडियो को प्रॉपरली देखना है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन में जाना, लिंक में फ्लो चार्ट पे क्लिक करना, फ्लो चार्ट पे लिंक क्लिक करने के बाद इस फ्लो चार्ट के हर एक स्टेप को प्रॉपरली फॉलो करना शुरू करना। स्टेप वन पॉइंट वन को पहले पढ़ना अच्छे से, ब्लॉग को जाके पढ़ना, उससे रिलेटेड अगर कोई और इन्फॉर्मेशन तुम खुद से गूगल से ब्राउज कर सकते हो तो गो फॉर इट। उसके बाद वन पॉइंट टू पे आना, फिर वन पॉइंट थ्री पे जब आओ तो ये तीनों वीडियोस को देखना। पहली वीडियो है भाई the most strange JEE aspirant, दूसरी वीडियो है failed even after studying twelve hours a day, तीसरी वीडियो है three reasons why a JEE aspirant fails. अब इस इन तीनों वीडियो से है ना, इन तीनों वीडियो में से जो भी तुम्हें लर्निंग्स मिले है ना, जो भी तुम क्रक्स निकाल के लाओ कि भाई ये पॉइंट मुझे सीखने को मिला, उसको प्रॉपर बोल्ड में कॉपी पे लिख लेना। एक अपनी कॉपी बना सकते हो इस चीज़ को लेकर कि भाई स्टार्टिंग के दिनों में जो मुझे चीज़ें इंश्योर करनी है, कॉपी बना सकते हो, या फिर एक चार्ट पेपर पर आके लिख सकते हो, दीवार पर चिपका सकते हो, या फिर किसी ए फोर शीट में लिख सकते हो, दीवार पर चिपका सकते हो। घूम फिर के मैं कहना चाह रहा हूँ, just make sure to apply it, है ना, जो सीखो उसको अप्लाई करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये तीनों वीडियो देखना और लर्निंग्स को एक जगह पे क्रक्स में लिख लेना और अप्लाई करना शुरू करना है ना। तो इन वीडियो में क्या है वो मैं यहाँ पर इस वीडियो में डिस्कस नहीं करूँगा, मैंने स्टेप में इंक्लूड कर दिया तो तुम्हें जाके देखनी है और फॉलो करना है। ऑल राइट, तो ये अपन ने स्टेप वन पूरी तरह से क्लियर कर लिया, अभी समझ लिया है, मतलब क्लियर तो अभी तुम करोगे इस वीडियो को देखने के बाद, पर हमें समझ लिया है कि हमें भाई करना क्या है। Now let us come to our step two. यहाँ पर हमारे स्टेप टू के भी दो पार्ट्स हैं, that is two point one and two point two. तो सबसे पहले हम टू पॉइंट वन को डिस्कस कर लेते हैं। Before your coaching start Choose a teacher from whom you will study the theory. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जब भी कोचिंग स्टार्ट होगी तब होगी, है ना। कोचिंग कौन सी ज्वाइन करनी है इस बारे में भी कन्फ्यूजन होगा काफ़ी सारे लोगों को। और कुछ नाइन्थ क्लास में होंगे उनकी कोचिंग एक साल बाद शुरू होगी, एट्थ में होंगे जो उनकी दो साल बाद शुरू होगी, जो टेंथ में है उनकी कुछ टाइम बाद शुरू होने वाली होगी। और अगर तुम्हारी कोचिंग ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है और तुम इस वीडियो को देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ये पॉइंट नहीं बाकी सारे पॉइंट फॉलो करना, वीडियो को थोड़ा सा आगे स्किप कर सकते हो तुम, क्योंकि ये उन लोगों के लिए जो अभी सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, जो किसी कोचिंग पर अभी डिपेंडेंट नहीं है, जिनकी कोचिंग स्टार्ट होने वाली है आगे आने वाले टाइम में, या फिर वो किसी कोचिंग से नहीं पढ़ने वाले हैं, वो सिंपली यूट्यूब से या फिर बाकी सारे रिसोर्सेज से पढ़ेंगे। So I repeat it again, before your coaching starts choose a teacher from whom you will study the theory. YouTube पे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, टेलीग्राम पे भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और अगर तुम किसी पेड कोचिंग में एनरोल करते हो जहाँ पर ऑलरेडी रिकॉर्डेड लेक्चर्स अवेलेबल है तो तुम वो भी रेफर कर सकते हो। डिपेंड करता है कि तुम्हें कौन सा टीचर ज़्यादा सूट कर रहा है, किस टीचर के साथ तुम्हारी वाइब मैच कर रही है, किस टीचर की एक्सप्लेनेशन तुम्हें ज़्यादा समझ आ रही है। और अगर तुम्हें रिकमेंडेशंस चाहिए मेरी तरफ से कि भाई मैं कौन कौन से टीचर्स जो है रिकमेंड करूँगा, तो सिंपली इस पर्पल वाले बटन पर क्लिक कर सकते हो। मेरे रिकमेंडेशंस यहाँ पर खुल के आ गए। PHYSICS के लिए मैं एनवी सर को रिकमेंड करता हूँ, या फिर अमित बिरजानिया सर हैं, मोहित त्यागी के यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हो एनवी सर के बारे में। एनवी सर के लेक्चर्स अगर देखने हैं तो टेलीग्राम पे तुम्हें मिल जाएंगे। आशीष अरोड़ा सर के लेक्चर्स देख सकते हो। MATHS के लिए तुम जीबी सर के लेक्चर्स देख सकते हो, मोहित त्यागी सर के लेक्चर्स देख सकते हो। और इसी तरह से मैंने CHEMISTRY के भी लेक्चर टीचर्स के नाम लिखे हुए हैं जो कि तुम फॉलो कर सकते हो। ये सारे फ्री में अवेलेबल हैं। और ये फ्री में तुम्हें कहाँ से मिलेंगे इनके लेक्चर्स, वो भी मैंने आगे लिख दिया है कि भाई इस टीचर का यूट्यूब पे फ्री में डाला हुआ है, इस टीचर का टेलीग्राम पे मिलेगा। तो ये मेरे रिकमेंडेशंस हैं, है ना। ये जनरली ऐसे टीचर्स हैं जो स्टूडेंट्स को समझ आते हैं, जिनका एक्सप्लेनेशन स्टाइल जो है मुझे लगता है इन जनरल काफ़ी बढ़िया है, और इन्होंने चीज़ों को पूरी तरह से कंप्लीट करा रखा है प्रॉपरली, बीच बीच में लूप होल्स नहीं है। तो ये मेरे रिकमेंडेशन है, तुम ये देख सकते हो। अगर तुम्हें कहीं और से कोई और रिकमेंडेशन मिलता है तो तुम वो भी देख सकते हो, इट्स टोटली फाइन। ये तुम पर डिपेंड करता है कि भाई तुम्हारी वाइब किस टीचर के साथ मैच कर रही है, कोई और टीचर है जिसका तुम्हें एक्सप्लेनेशन स्टाइल ज़्यादा अच्छा लगता है, you can go for it, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। और जब तुम्हारी कोचिंग स्टार्ट हो जाएगी तो तब तो तुम्हें अपने कोचिंग के टीचर्स को ही फॉलो करना है, डिपेंडिंग ऑन तुम किसी ऑनलाइन कोचिंग में एनरोल करने वाले हो या फिजिकल कोचिंग में एनरोल करने वाले हो। जब तुम्हारी कोचिंग स्टार्ट हो जाएगी तब तो टीचर्स को ही फॉलो करना है जो वहाँ पे पढ़ा रहे हैं। अगर वहाँ पर कोई ऐसा टीचर निकल के आ जाता है जो थोड़ा अटपटा लग रहा है, या फिर उस टीचर से बेहतर तो भाई हमारा ये ऑनलाइन वाला टीचर था जिसके लेक्चर्स फ्री में अवेलेबल है, तो तुम उनको भी रेफर कर सकते हो। Depending on what suits you तुम चीज़ों को मोल्ड कर सकते हो। पर यहाँ पर अपन पॉइंट पे वापस आते हैं। अभी अपना गोल ये है कि जब तक हमारी JEE प्रिपरेशन शुरू होती है उससे पहले भाई हमें फिक्स कर लेना है कि ये ये तीन टीचर्स हैं, सॉरी तीन नहीं, हमारे यहाँ पर टोटल पाँच सब्जेक्ट हो गए। अगर CHEMISTRY को हम तीन तीन सब्जेक्ट कंसिडर करें, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फिजिकल, तो बेसिकली हमारे पांच सब्जेक्ट हैं, इनके पांच टीचर्स जो हैं हमें फिक्स करके रख लेने हैं, है ना, जिससे हम एक प्रॉपर वे में अपनी तैयारी को शुरू कर पाएँ। तो इस स्टेप को अपनी तरफ से इंश्योर कर लेना किस टीचर से तुम थ्योरी पढ़ने वाले हो, उनके लेक्चर्स कहाँ पर अवेलेबल हैं, टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है या फिर यूट्यूब प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, उसके लिंक तुम्हारे सामने होने चाहिए properly before you start. All right, now let's come to the second point. Before your coaching starts, choose a material through which you will do the problem solving. ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो, जब तुम्हारी कोचिंग स्टार्ट हो जाएगी तब तो तुम अपने कोचिंग का मटेरियल फॉलो करना प्रॉपरली, और रेफरेंस बुक भी फॉलो कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर ये सजेस्ट करूँगा कि अगर किसी कोचिंग में एनरोल कर रहे हो तो पहली बात तो किसी ट्रस्टेड कोचिंग में एनरोल करोगे जिसका मटेरियल बढ़िया होगा, तो पहले ये इंश्योर करना कि कोचिंग का मटेरियल बिल्कुल प्रॉपर तरह से कर पा रहे हो। उसके बाद जो एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है उस एक्स्ट्रा टाइम में तुम रेफरेंस बुक्स को फॉलो कर सकते हो। पर अभी तुम्हारी कोचिंग स्टार्ट तो हुई नहीं है, तो तुम कोचिंग का मटेरियल भी प्रॉपरली फॉलो नहीं कर सकते। तो, तो अभी के लिए, है ना, जब तक तुम्हारी कोचिंग स्टार्ट नहीं हो रही है तब तक के लिए तुम्हें कुछ रेफरेंस बुक पर रिलाई करना पड़ेगा। और इन रेफरेंस बुक्स को तुम अपनी कोचिंग स्टार्ट होने के बाद भी कंटिन्यू कर सकते हो। पर जब कोचिंग स्टार्ट हो जाए, आई वुड सजेस्ट कि पहले कोचिंग का मटेरियल प्रॉपरली कंप्लीट करना, उसके बाद रेफरेंस बुक पे उतरना। अब ये रेफरेंस बुक्स क्या क्या हो सकती हैं भाई, कौन कौन सी बुक्स हम पढ़ सकते हैं, कौन कौन सी बुक ट्रस्टेड है भाई, ये मैंने अपनी तरफ से रिकमेंडेशंस लिख दिए हैं। ये सारी ही बुक आई गेस तुम्हें फ्री में भी अवेलेबल हो जाएंगी, टेलीग्राम चैनल पे या फिर टेलीग्राम ग्रुप पे जाके दे सकते हो या फिर गूगल पे चेक कर सकते हो। जैसे कि मैथ्स में मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर सेंगेज कर सकते हो मैथ्स के लिए, Amit M Agarwal कर सकते हो Calculus के लिए, Amit M Agarwal कर सकते हो पर्टिकुलरली ग्राफ की एक अलग बुक आती है, Coordinate ज्योमेट्री के लिए पर्टिकुलरली Black Book लगा सकते हो। ये बुक्स के जो मैंने नाम लिखे हैं तुम्हारी Mains और Advanced दोनों की कंबाइंड प्रिपरेशन के लिए है। अब इनको कैसे कैसे सॉल्व करना है, कौन सी बुक को कब सॉल्व करना है, इसके लिए मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अगर तुम चाहते हो मैं ये वीडियो जल्दी बनाऊँ तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। और इनमें से कुछ बुक्स ऐसी भी हैं जो तुम्हें ऑर्डर ही कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर तुम किसी कोचिंग में भी एनरोल्ड हो तो इनमें से कुछ बुक्स का तुम्हें रेगुलर यूज़ पड़ सकता है। और अगर तुम प्योर सेल्फ स्टडी स्टूडेंट हो तो तुम पूरी तरह से इन बुक्स पे भी रिलाई कर सकते हो। ये अपने आप में कंप्लीट बुक्स हैं JEE mains और Advanced की प्रिपरेशन के लिए। और इन बुक्स के नाम और लिंक्स मैंने यहाँ पर अपने हर यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिए हैं। बेसिकली जो बुक सबसे सस्ती थी, लाइक अगर तुम यूट्यूब पे, सॉरी अमेजोन पे सेंगेज अगर सर्च करोगे तो वो काफ़ी सारे लिंक्स तुम्हें खोल के दे देगा, काफ़ी सारे ऑप्शंस दे देगा। तो मैंने बेसिकली उसमें सर्च किया कि सबसे सस्ता ऑप्शन कौन सा है और वो यहाँ पर ला के रख दिया। तो अगर तुम्हें वो बुक खरीदनी है, इनमें से कोई एक बुक खरीदनी है, तो तुम यहाँ पर लिंक पे जाके क्लिक करके बुक को खरीद सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट, जैसे कि मैंने बताया, ये बुक सारी फ्री में भी अवेलेबल हो सकती हैं, टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो या फिर गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, सबकी तुम्हें सॉफ्ट कॉपीज़ जो है मिल जाएंगी। मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगा कि मैं इस फ्लो चार्ट को अपडेट करूँ और इन बुक्स के जो हैं पी डी एफ्स भी डाल दूँ, बट अभी तो ये अवेलेबल नहीं है। अभी जो है डेट है हमारी भाई 9 मार्च 2022, तो अभी मैंने ये अपडेट नहीं किया हुआ है, but in near future I might. तो बेसिकली तुम टीचर से थ्योरी पढ़ोगे और इन बुक्स से जो है Problem Solving कर सकते हो उस पर्टिकुलर चैप्टर की जिनकी तुम थ्योरी पढ़ने वाले हो। मैथ्स के लिए जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख रखा है सेंगेज को फॉलो कर सकते हो, PHYSICS के लिए सेंगेज देख सकते हो या फिर DC Pandey देख सकते हो। HC Verma तो भाई मस्ट है ही, तुम अगर किसी कोचिंग में भी एनरोल करोगे तो वो HC Verma तुम्हें सजेस्ट करेंगे। सिमिलरली CHEMISTRY के लिए भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पर हमें TESTING भी करनी होती है, है ना, टेस्ट पेपर्स देने होते हैं, तो इसके लिए हमारे पास Previous Year की बुक है भाई। यहाँ पर तुम्हारे JEE mains के सारे पेपर्स है ऑर्गेनाइज्ड वे में दे रखे हैं। ये शुरू शुरू में बहुत काम नहीं आएगी, जब हमारी 11th काफ़ी ज़्यादा कंप्लीट हो गई होती है, 12th भी आधी कंप्लीट हो गई होती है, तब हम टेस्ट पेपर देंगे और फुल सिलेबस तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी तो तुम शुरू ही कर रहे हो तो फुल सिलेबस टेस्ट देना तुम्हारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है, ज़्यादा क्या बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं है। तो अभी तुम जैसे ही कोई चैप्टर कंप्लीट करो तो तुम चैप्टर वाइज टेस्ट दे सकते हो, दे सकते हो नहीं मैं बोलूँगा दो, है ना। चैप्टर वाइज टेस्ट रेगुलरली देना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जब भी तुम्हारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, ये इंश्योर करने के लिए कि भाई ढंग से कंप्लीट कर लिया है कि नहीं हमने, हम चैप्टर वाइज टेस्ट देते हैं। तो चैप्टर वाइज टेस्ट तुम Resonance Rank Booster दे सक-, से दे सकते हो।
ऑल राइट, तो ये हमने बुक्स की बात कर ली। ध्यान रखना मैंने चीज़ें बिल्कुल डिटेल में नहीं बताई है क्योंकि ये वीडियो बुक्स के बारे में नहीं है। मैंने यहाँ पर रिकमेंडेशंस दे के छोड़ दिए हैं, तुम रिसर्च अपने हिसाब से कर सकते हो कि कौन सी बुक ज़्यादा बेटर है। गूगल पे बहुत सारे ब्लॉग्स मिल जाएंगे, यूट्यूब पे भी और लोगों की बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो एक एक बुक के बारे में पर्टिकुलरली, पर्टिकुलरली डिस्कस कर रहे हैं, उनको रेफर कर सकते हो। मैंने तुम्हें एक डायरेक्शन दे दिया है ना, तो हर एक पॉइंट पर रिसर्च करनी है अपने को before we finalise it. All right, तो हमने स्टेप वन और स्टेप टू कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम आते हैं स्टेप थ्री पे। स्टेप थ्री में हम बेसिकली बात करने वाले हैं कैसे हमें अपनी शेड्यूलिंग करनी है और क्या-क्या गलतियां हैं जो जनरली स्टूडेंट कर देते हैं और हमें नहीं करनी चाहिए। तो जो स्टेप वन और टू थे वो बेसिकली इन्फॉर्मेशनल पार्ट था जो कि रेडी होना चाहिए स्टेप थ्री को करने के लिए। All right, let's come to step three point one that says make a schedule for the day. It could be like one theory lecture around one point five hour for each subject. और ये ध्यान में रखना कि एक थ्योरी का लेक्चर डेढ़ घंटे का कंप्लीट होने में जनरली दो से ढाई घंटे लेता है, हो सकता है इनिशियली तीन घंटे भी ले ले। ऐसा क्यों है, इस पर मैं अभी डिस्कशन शुरू करता हूँ। और इसके साथ साथ तुम्हें Problem Solving करनी है हर एक सब्जेक्ट की एक एक घंटे। तो ये बेसिकली अगर तुम ढाई घंटे एक सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर देखने में लेते हो तो साढ़े सात घंटे हुए तुम्हारी वीडियो लेक्चर्स के, और एक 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 घंटे की Problem Solving करते हो तो ये तुम्हारी तीन घंटे की लगभग Problem Solving हो गई। तो ये ऑन एन एवरेज तुम्हारा साढ़े दस घंटे का रोज़ का काम हो गया। तो शुरुआत के दिनों में अपन ये शेड्यूल फॉलो कर सकते हैं। लेट्स से तुम तीन चैप्टर शुरू करते हो भाई, PHYSICS में हम तुम शुरू करते हो पी वन, CHEMISTRY में तुम शुरू करते हो सी वन, MATHS में तुम शुरू करते हो एम वन। तो P one C one M one के जब थ्योरी के लेक्चर्स खत्म होने लग जाएँ तो Problem Solving वाला पोर्शन बढ़ा देना है ना। Problem Solving को एक एक घंटे की जगह दो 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 घंटे कर देना और थ्योरी के लेक्चर्स का पोर्शन जो है वो कम कर देना। तो ये बेसिकली तुम्हें अपने हिसाब से मैनेज करते हुए चलना है। जब कोचिंग स्टार्ट होगी तो, तो तुम्हें कोचिंग के हिसाब से चलना है कि भाई कोचिंग ने कोचिंग में ये थ्योरी का लेक्चर हुआ, उसके बाद हम घर पे जाके होमवर्क कर लेंगे, उसके बाद अगले दिन थ्योरी का लेक्चर होगा, फिर उसका होमवर्क कर लेंगे, इस तरह से चलना है। पर जब तक कोचिंग स्टार्ट होती है उससे पहले अगर तुम क्लास नाइन्थ में हो या फिर क्लास टेंथ में हो तुम इस पैटर्न को फॉलो कर सकते हो कि पहले अपन तीन वीडियो लेक्चर्स देख रहे हैं अलग अलग सब्जेक्ट के और एक एक घंटे की Problem Solving कर रहे हैं। धीरे धीरे करके जब इन चैप्टर के वीडियो लेक्चर्स जो हैं एंड पे आने लग गए हैं तो अपन वीडियो लेक्चर का टाइम जो है वो कम कर दे रहे हैं और Problem Solving का टाइम बढ़ा दे रहे हैं, ठीक है। और फिर एक ऐसा भी टाइम आएगा कि वीडियो लेक्चर्स तुमने पूरे कंप्लीट कर लिए हैं, सिर्फ Problem Solving बची है इन चैप्टर्स की, जो भी बुक्स तुमने चूज़ कर रखी हैं उनसे, तो पूरा टाइम दिन का Problem Solving को दे सकते हो। तो ये रेशियोज़ जो हैं अपने हिसाब से बैलेंस करने हैं। अगली चीज़, यहाँ पर काफ़ी सारे टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हैं जिनको आदत नहीं होती यार दस दस बारह बारह घंटे कैसे पढ़ेंगे बिल्कुल एकदम से। तो I won't suggest कि भाई एकदम से बारह घंटे पढ़ना शुरू कर दो, इसको अपनी हैबिट में लाओ, है ना। बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस होंगे जिनमें अभी तुम फंसे हुए होगे कि भाई खेलने जाना होता है मुझे, मुझे थोड़ी देर वीडियो गेम खेलना होता है, मुझे थोड़ी देर गाने सुनने होते हैं, मुझे नेटफ्लिक्स का एक एपिसोड देखना होता है, इस तरह की आदतें लगी हुई हैं। यूट्यूब पे बिंज वॉचिंग करता हूँ थोड़ी देर, थोड़ी देर मतलब काफ़ी सारे लोगों का थोड़ी देर जो है तीन चार घंटे होता है। तो जो भी तुम्हें आदत लगी हुई है जिनकी वजह से तुम्हें लगता है कि हाँ यार अभी मेरी आदत नहीं है बारह घंटे पढ़ने की, तो I won't say कि एकदम से इसको फोर्स करो और बारह घंटे पढ़ने बैठ जाओ। इसको अपनी हैबिट में लाओ, धीरे धीरे इसको बिल्ड करो। लेट से तुम छः घंटे पढ़ सकते हो, तो कल का टारगेट जो है तुम सात घंटे का ही रखो और तीन चार दिन तक सात घंटे का ही टारगेट रखो और बाकी जो भी तुम एक्टिविटीज़ करते हो रिलैक्स करने के लिए ब्रेक लेते हो, उस ब्रेक को लो, कोई दिक्कत नहीं है शुरुआत के टाइम में, है ना। तो तीन चार दिन तक सात घंटे पढ़ो और बाकी जो ब्रेक्स लेते हो उन ब्रेक्स में भी कोई ढंग की चीज़ करने की कोशिश करो, कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी करो, फिजिकल एक्टिविटी करो, ये ज़्यादा बेटर रहेगा रादर देन यूट्यूब पे अननेसरी बिंज वॉचिंग करना, एंटरटेनमेंट वाली चीज़ करना। कोई स्पोर्ट्स खेलो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, वो तुम्हें भी रिफ्रेश रखेगा इन टर्म्स ऑफ हेल्थ। और धीरे धीरे इस सात को साढ़े सात करो, फिर साढ़े सात को आठ करो, फिर आठ घंटे को साढ़े आठ घंटे करो, फिर साढ़े आठ को नौ करो और धीरे धीरे करके इसे एक महीने के पीरियड में बारह घंटे पे ले आओ। दिक्कतें आएंगी ऑब्वियसली, मैंने जैसे बोला है कि आधा आधा बढ़ाते जाओ, इतना आइडियली नहीं चलेंगी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के साथ चीज़ें, पर एक मैंने बेसिक डायरेक्शन यहाँ पर तुम्हें प्रोवाइड कर दी है कि धीरे धीरे करके इसको बढ़ाने की कोशिश करो और जो दिक्कतें आएंगी उनको अपन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। भाई जो भी लॉजिकल पॉसिबल सोल्यूशन होगा उस सोल्यूशन पे उतरेंगे, एक्ट करेंगे और सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया, एकदम से बारह घंटे पढ़ने मत बैठ जाना, अगर ऐसा करोगे तो छः घंटे भी नहीं पढ़ पाओगे और रात को रिग्रेट के साथ सोओगे कि यार आज बारह घंटे नहीं पढ़ पाया, कैसे तैयारी होगी। इसीलिए इस हैबिट को धीरे धीरे करके बिल्ड करना शुरू करो। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था स्टेप थ्री का जो है, ये हमारा थ्री पॉइंट टू था। अब हम थ्री पॉइंट थ्री पे आ जाते हैं। थ्री पॉइंट थ्री के भी हमारे दो पॉइंट्स हैं जो कहते हैं कि make long notes while watching the theory lectures, make them in your own language during class, don't just copy paste everything as it is, है ना। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब लेक्चर देख रहे हो तो याद है मैंने ऊपर लिखा था थ्री पॉइंट वन में कि एक ढाई डेढ़ घंटे का जो लेक्चर है वो तुम्हें डेढ़ घंटे का नहीं पढ़ने वाला, वो तुम्हें दो से ढाई घंटे का पड़ेगा या फिर उससे भी ज़्यादा हो सकता है। ये मैंने इसीलिए कहा था क्योंकि लेक्चर देखते देखते हम नोट्स बनाते हैं, हमारे कुछ डाउट्स भी आते हैं और लेक्चर देखते वक्त टीचर हमें कुछ सवाल भी देता है अटैम्प्ट करने के लिए, तो कई बार ये दो घंटे डेढ़ घंटे का जो लेक्चर है ये तीन घंटे तक का भी हो जाता है। कुछ स्टूडेंट्स के लिए इनिशियली हो सकता है चार घंटे का भी हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है। गोल ये है कि जितना करें प्रॉपरली करें, भले ही थोड़ा ज़्यादा टाइम लें। शुरुआत का टाइम है, अभी हैबिट नहीं है, धीरे धीरे ये बिल्ड हो जाएगी अपने आप, जो ये लेक्चर टाइम है और तुम्हारी एफिशिएंसी इंप्रूव होती जाएगी। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा क्या लिखा हुआ है भाई, जब भी लेक्चर देखो अपनी एक कॉपी ला के रख लो भाई, ये मेरी PHYSICS की कॉपी है, ये मैथ्स की कॉपी है, ये मेरी CHEMISTRY की Physical Chemistry कॉपी है, ये मेरी Organic Chemistry कॉपी है, ये मेरी इनऑर्गेनिक CHEMISTRY कॉपी है। हमारे पास टोटल पाँच कॉपियाँ हो गई। आई वुड प्रेफर के स्पायरल वाली जो हमारी प्लेन पेज वाली कॉपी होती है उनको यूज़ किया जाए और हर सब्जेक्ट की अपनी अलग कॉपी हो जिसमें अपन लॉन्ग नोट्स बना रहे हैं। ये लॉन्ग नोट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं REVISION के लिए। जब हम लेट से दस पंद्रह चैप्टर पढ़ लेते हैं, इतना सारा बल्क दिमाग में इकट्ठा हो जाता है इतनी सारी चीज़ों का, अभी तो तुम इमेजिन भी नहीं कर पाओगे कि JEE के दस पंद्रह चैप्टर्स पढ़ने का क्या मतलब होता है, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन को होल्ड करने का क्या मतलब होता है। तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन को होल्ड करने के बाद हमें मेंटेन भी करना होता है, समझ रहे हो। रेगुलर REVISION बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आज मैंने तुम्हें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाया तो दो तीन महीने बाद वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बिल्कुल साफ़ हो चुका होगा। तो साफ़ नहीं होने देना, इसीलिए हमें हर एक महीने बाद REVISION कंडक्ट कर लेना है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का। ना एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया है, और जिससे तुम रिलेट कर पाओ कि भाई REVISION क्यों इंपॉर्टेंट होता है, मैं तुम्हें बताता हूँ। जैसे U K G, L K G, first class सभी ने पढ़ी है, तो उसमें हम एक टॉपिक पढ़ते थे अलग अलग जानवरों की आवाज़ें, है ना। घोड़े की आवाज़ होती थी, मेंढक की आवाज़ होती थी, काऊ की आवाज़ होती थी, लायन की लायन की आवाज़ जैसे रोर होती थी हमारी शायद। तो अलग अलग जानवरों की आवाज़ें हमने सीखी थी। अब तुम्हें याद है सारी आवाज़ें सारे जानवरों की? बताओ गोट की आवाज़ क्या होती है इंग्लिश में, पता है गोट की आवाज़ को क्या कहते हैं? तो बहुत सारी चीज़ें जो हमने फर्स्ट क्लास में पढ़ी थी, इतनी आसान चीज़ें होती हैं, वो भी हम भूल चुके हैं अब, क्योंकि वो मेमोराइज़ करने वाली चीज़ें थी। तो इतने सालों से तो भाई देखी नहीं, रिवाइज ही नहीं किया, भूल गए। तो ऐसे ही तुम्हारी JEE प्रिपरेशन में हो, और JEE प्रिपरेशन में इससे थाउजेंड टाइम्स कॉम्प्लेक्स चीज़ें होंगी, थाउजेंड टाइम्स मेमोराइज करने वाली चीज़ें होंगी। उनको मेंटेन करने के लिए ये लॉन्ग नोट्स थ्योरी के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। जब सर पढ़ा रहे हैं, है ना, वीडियो लेक्चर्स ही देखोगे शुरुआत में तो, क्योंकि अभी कोचिंग स्टार्ट नहीं हुई है तुम्हारी, कोचिंग से हम पहले की बात कर रहे हैं, हम नाइन्थ एट्थ या फिर टेंथ में हैं और हमारी कोचिंग स्टार्ट नहीं हुई है, तो वीडियो लेक्चर्स ये देख रहे होंगे हम अपन। तो वीडियो लेक्चर को पोस्ट करना है अपने को, और थ्योरी लेक्चर को और नोट्स बनाने हैं ना, लॉन्ग नोट्स बनाने हैं। अब भाई लॉन्ग नोट्स कब बनाने हैं, लेक्चरों का पोस्ट करना है, ये बात भी मैं तुम्हें बता देता हूँ। जनरली ऐसा होता है कि हमारे एक या दो टॉपिक खत्म हुए तो अपन नोट्स बना लेते हैं उनके। लाइक लेट्स से अगर हम डेढ़ घंटे का लेक्चर देख रहे हैं तो आधे घंटे या चालीस मिनट बाद हम नोट्स बनाना शुरू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी उस आधे घंटे चालीस मिनट में पढ़ाया गया है उसके हमने नोट्स अपने अपनी लैंग्वेज में उतार लिए चीज़ें। ऐसे नहीं बिल्कुल सर ने जो बोला एज इट इज़ कॉपी कर लिया, चीज़ों को थोड़ा सा शॉर्ट में उतारना होता है और अपनी लैंग्वेज में उतारना होता है। किसी को भाई हिंदी में चीज़ें लिखना अच्छा लगता है तो वो हिंदी में लिखेगा, कोई अलग अलग कलर के पेन्स यूज़ करता है कि भाई ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसको रेड पेन से लिखूंगा, बाकी सारी चीज़ें ब्लू पेन से लिखूंगा, ऐसा भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो बेसिकली जो नोट्स हैं इनसे क्या हो रहा है, तुम इस लेक्चर को देख के तुरंत रिवाइज़ कर ले रहे हो अपनी लैंग्वेज में, और जब अपनी लैंग्वेज में लिख रहे होगे तो पता चल जाएगा कि कौन सा पार्ट ढंग से समझ नहीं आया है, क्योंकि अपनी लैंग्वेज में उतार रहे हो ना। और अगर कोई चीज़ ढंग से समझ में आई नहीं है तो उसको अपनी लैंग्वेज में उतार भी नहीं पाओगे। इसीलिए मैंने बोला अपनी लैंग्वेज में उतारना होता है, as it is copy paste नहीं करना होता। और इन नोट्स को हम आगे के टाइम में यूज़ करते हैं REVISION कंडक्ट करने के लिए। और जितनी ज़्यादा तुम्हारी प्रिपरेशन स्ट्रेंथ होगी, जितने ज़्यादा अच्छे तुम JEE एस्पिरेंट होगे, उतनी ज़्यादा तुम्हें नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि जो जितना ज़्यादा अच्छा JEE एस्पिरेंट है उतने उसने उतनी ज़्यादा चीज़ें प्रॉपरली पढ़ रखी हैं, और जितना ज़्यादा तुमने चीज़ें पढ़ रखी हैं उतनी ही ज़्यादा चीज़ों को तुम्हें मेंटेन करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो बेसिकली यहाँ पर अभी मैंने लॉन्ग नोट्स की बात करी है, आगे मैं कुछ वीडियोस बनाऊंगा शॉर्ट नोट्स की बात करूंगा, जिसमें इलस्ट्रेशन नोट्स की बात करूंगा। बट अभी तुम शुरू कर रहे हो, इतनी कॉम्प्लेक्सिटी में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ लॉन्ग नोट्स बनाओ। सर थ्योरी पढ़ा रहे हैं, थ्योरी के नोट्स बनाओ अपने, सर जो सवाल करा रहे हैं उसमें से जो इंपॉर्टेंट सवाल है उन नोट्स में लिखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। नोट्स को सफाई से बनाने की कोशिश करना। और ये हमने नोट्स का एक बेसिक डिस्कशन शुरू ख़त्म कर दिया है। और इस बेसिक बातें जो मैंने बताई हैं नोट्स के बारे में, इनमें भी तीन चार पॉइंट निकल के आ गए, तो ये तुम कॉपी पे खुद से लिख सकते हो। ऑलराइट, तो ये था हमारा थ्री पॉइंट थ्री का पहला पार्ट। थ्री पॉइंट थ्री का दूसरा पार्ट करते हैं, that is three point three point two, that is don't leave conceptual loopholes. Where you get stuck, make sure to get the doubt cleared either by self-analysis or with the help of a doubt solver.
ये पॉइंट हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही पॉइंट है। ये चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट्स इंश्योर नहीं करते, इसीलिए उनके बैकलॉग्स बन जाते हैं। थ्योरी में कोई भी थोड़ा सा भी अगर ग्लिच आता है, है ना, खुद से देख रहे हो थ्योरी बैठ के, भाई डेढ़ घंटे का लेक्चर है, देख रहे हो, आधे घंटे बाद कोई ऐसा पॉइंट आया जहाँ पर ग्लिची फील हो रहा है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अरे ये तो आसान है, आगे कर लूँगा, चलो आगे बढ़ता हूँ, अभी कोई दिक्कत नहीं है, लेक्चर कंप्लीट करना है, मेरा गोल है लेक्चर कंप्लीट करना है। नहीं, गोल लेक्चर कंप्लीट करना नहीं है, गोल है लेक्चर को तमीज़ से कंप्लीट करना। और यही चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट्स भूल जाते हैं और बहुत सारे कंसेप्चुअल लूप होल्स वो छोड़ते चले जाते हैं, सोचते हैं आगे कर लूँगा, आगे कर लूँगा, और वो रहते चले जाते हैं। और ऐसा होता है कि लेट्स से किसी स्टूडेंट ने कोई चैप्टर पढ़ा, चैप्टर वन शुरू किया, चैप्टर वन ख़राब होने लग गया थोड़ा सा, और ढंग से Problem Solving ही नहीं हो पाई, थ्योरी में बहुत सारे लूप होल्स छूट गए, तो स्टूडेंट सोचेगा कोई दिक्कत नहीं है, चैप्टर वन पे आएंगे, अभी चैप्टर टू को ढंग से कर लेते हैं। ऐसा तुम्हें नहीं करना है। चैप्टर वन में जैसे ही फील हो कि तुम चीज़ों को गलत तरह से कर रहे हो, तुरंत सोचने बैठ जाओ कि भाई क्या गलत कर रहा हूँ, और उस गलत को एलिमिनेट करने के पीछे पड़ जाओ, सोल्यूशन निकालो और सोल्यूशन को अप्लाई करो। जैसे ही गड़बड़ शुरू होगी उस गड़बड़ को मल्टीप्लाई नहीं होने देना है, है ना, उस गड़बड़ को तुरंत अपनी अकल से क्रॉस कैंसिल कर देना है, क्योंकि अगर ये गड़बड़ शुरू हुई और तुमने इग्नोर करी तब तुम्हारे बैकलॉग्स बनना शुरू होंगे। और यही रीज़न होता है बहुत सारे JEE एस्पिरेंट्स की प्रिपरेशन ख़राब हो जाती है, क्योंकि वो जब गड़बड़ शुरू होती है उसे इग्नोर कर देते हैं। तो what I mean to say it, मैं इसे और अच्छे से समझाता हूँ। लेक्चर में काफ़ी सारे ऐसे पॉइंट्स आएंगे जब थोड़ा सा अनईजी फील होगा, यार ये कंसेप्ट थोड़ा ढंग से समझ नहीं आया, इग्नोर नहीं करना है, थोड़ी सेल्फ एनालिसिस करके देखनी है, लेक्चर को थोड़ा सा रिपीट करके देख सकते हैं अपन, अच्छा इसका ये मतलब था, पाँच मिनट इन्वेस्ट कर सकते हैं, दस मिनट इन्वेस्ट कर सकते हैं उस चीज़ को समझने में, खुद से क्रैक करने में, लेक्चर को रिपीट करके देखने में। और अगर फिर भी समझ नहीं आ रहा है तो किसी डाउट सॉल्वर की मदद से इस चीज़ को सॉल्व करवाया जाए। डाउट सॉल्वर अगर आसपास कोई टीचर अवेलेबल है तो भाई उससे पूछ लिया, या फिर हमारी एक फाइलो नाम की ऐप आती है, इसको ट्राई करके देख सकते हो। I am not sure ये कितनी एफिशिएंटली वर्क करती है, पर यहाँ पर तुम्हारे डाउट सॉल्वर्स अवेलेबल रहते हैं। या फिर गूगल पे सर्च कर लिया, बहुत सारे आंसरों के डाउट गूगल पे मिल जाते हैं, है ना। और अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो पा रहा है वो डाउट, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया भाई, आधा घंटा हो गया एक चीज़ पे अटके हुए हैं, तो उसको एक कॉपी में लिख लो, है ना। डाउट्स की एक कॉपी बना रखी है, पेंडिंग डाउट जो भी क्लियर नहीं हुए वो बाद में किसी मेंटर से क्लियर करवा लेना, जब भी किसी मेंटर की एक्सेस मिलती है। तो किसी भी डाउट को इग्नोर नहीं करना है, समझ रहे हो, तुरंत सॉल्व करने की कोशिश करनी है, और बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करने के बाद सॉल्व नहीं हो रहा है तो एक कॉपी में लिख देना है। बहुत ज़्यादा I would say in general आधा घंटा हो गया भाई अटके हुए हैं एक डाउट पे, तो भाई हम उसको एक कॉपी में लिख के आगे बढ़ सकते हैं। जब फ्री टाइम होगा तो हम किसी मेंटर की मदद से उसे सॉर्ट आउट कर लेंगे, जब भी हमें कोई मेंटर मिल जाएगा या फिर गूगल पे आंसर कोई ला के दे देगा। मेंटर कैसे मिलेगा भाई? ज़रूरी नहीं है कि एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज वे में तुम्हें मेंटर मिले, मिल भी सकता है कोई अगर पेड सब्सक्रिप्शन ले लो कहीं का, नहीं मिलता है तो सिंपली किसी टेलीग्राम ग्रुप या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में आ सकते हो, तुम्हारे सीनियर्स होंगे जो इलेवन ट्वेल्थ में होंगे वो तुम्हें समझा सकते हैं, बहुत सारे लोग अवेलेबल होते हैं। मैंने अपनी JEE प्रिपरेशन का एक साल इसी चीज़ में इन्वेस्ट किया है, लोगों के डाउट सॉल्व करने में, अपने जूनियर्स के डाउट सॉल्व करने में, अपने बराबर के लोगों के डाउट सॉल्व करने में, व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू।
तो तुम किसी ऐसे इंसान को ढूंढ सकते हो, ऐसे ग्रुप को ढूंढ सकते हो जहाँ पर लोग एक दूसरे के डाउट सॉल्व कर रहे होते हैं। तो भाई ये हमने बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस किए हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई, आज तक की सबसे लंबी वीडियो है। मतलब थ्योरी वीडियोस, मैथ्स जो मैं पढ़ाता हूँ वो वीडियोस और भी ज़्यादा बड़ी होती हैं, पर इन जनरल जो गाइडेंस रिलेटेड वीडियो होती है उसमें सबसे बड़ी वीडियो है आज तक जो मैंने बनाई है।
अपनी तरफ से मैंने पूरी कोशिश करी है कि ये कंटेंट जो है मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनाइज वे में प्रोवाइड कर सकूँ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा JEE एस्पिरेंट्स जो हैं सारी इन्फॉर्मेशन को अप्लाई कर पाएँ जो भी उनने इस वीडियो में से सीखा है। काफ़ी सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। Also there is one more thing I would like to say, जितने भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एक्चुअली में अप्लाई करने वाले हैं, जो भी मैंने बताया है उसको प्रॉपरली अप्लाई करने वाले हैं, just tell me in the comment section by writing on it, है ना। कमेंट सेक्शन में ऑन इट लिखो, इससे मुझे ये पता चल जाएगा कितने जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं जो मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और एक्चुअली में अप्लाई करने वाले हैं। उससे मुझे थोड़ा आइडिया लगेगा कि आगे की वीडियोस जो हैं मुझे किस टॉपिक पे बनानी है, किस फ्रिक्वेंसी से बनानी है। All right everyone, I hope ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में।